मुझसे सवाल पूछा गया, सागर भाई क्या मैं अपने Redmi Note 8 के Qualcomm Snapdragon 665 processor को चेंज करके Qualcomm Snapdragon 865 कर सकता हूं क्या? तो ये क्या तुम्हारे दो पिन का प्लग है कि तुम काला निकाल के नीला लगा दोगे? <laughs> यहां पर आप जानते हो जब मोबाइल फोन बनता है तो कितनी बारीकी से काम हो रहा होता है, कितने छोटे छोटे चीटी चीटी जैसे पार्ट होते हैं। अगर आपने खुला हुआ फोन कभी देखा होगा तो अगर आपकी किस्मत में है तो भाई आपने देखा होगा कि उसमें छोटे छोटे दाने दाने जैसे लगे होते हैं। जो सर्किट्स होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, प्रोसेसर भी बहुत छोटा होता है और उसकी जो पिन है वो तो बहुत ही ज्यादा छोटी होती है, आपको लेंस लगा के देखनी पड़ेगी। तो आप उसको कैसे चेंज करोगे? अब जो स्नैपड्रैगन जो snapdragon 665 है वो स्नैपड्रैगन के 865 से बहुत अलग है। जो 665 है वो इलेवन नैनोमीटर पे है और वो जो दूसरा 865 है वो 7 नैनोमीटर पे है। अलग अलग इसमें आ रही है। अब उसमें हेट्रोजेनस मल्टी प्रोसेसिंग है जिसे बोलते हैं एच एम पी बोलते हैं जिसको। हेट्रोजेनस मल्टी प्रोसेसिंग मतलब होता है कि वक्त पड़ने पर 865 में है जो कि एडवांस्ड है थोड़ा, 7 नैनोमीटर के साथ आता है, तो उसमें ये टेक्नोलॉजी है कि वो जरूरत पड़ने पर सारे कोर्स को एक साथ इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन जब लो इंटेंसिटी के टास्क करने हो तो वो सिंगल कोर पर भी काम कर सकता है, जिससे कि बैटरी बचती है, क्योंकि कम कोर काम कर रहे होंगे तो बैटरी कंजप्शन कम होगी। इसीलिए एक तो वो 7 नैनोमीटर पर है तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, तो भाई उसमें प्रोसेसिंग हो रही है तो पावर कम ले रहा है, क्योंकि वो अगर कम काम हो रहा है, कोई एक एप्लीकेशन चल रही है या लो प्रोसेसिंग हो रही है, तो उसमें वो सिर्फ एक कोर इस्तेमाल करेगा, तो एक कोर के इस्तेमाल होने में बैटरी कम लगेगी। बाकी सारी चीजें उसमें ऑलमोस्ट सेम है, इसमें भी आपको जीपीयू मिलता है, इसमें भी मिलता है, बट ये जो टेक्नोलॉजी है ये अलग है। इसीलिए जो भी एडवांस्ड प्रोसेसर होते हैं, जो नए आते हैं, जिन फोन में लग के आते हैं, उनकी बैटरी लाइफ बहुत अच्छी होती है, उनकी फैब्रिकेशन उस तरीके से होती है। और नैनोमीटर्स का मैंने अंतर बता दिया। अब ये प्रोसेसर थोड़े अलग हैं और ये दो अलग नंबर के प्रोसेसर हैं, तो ऐसे अलग अलग प्रोसेसर में ऐसा हो सकता है कि एक सॉकेट में जो प्रोसेसर लग रहा है वो दूसरे में ना लगे, तीसरे में ना लगे, अलग अलग स्पेसिफिकेशन होती है। हालांकि ये 64 आर्किटेक्चर पे हैं दोनों, लेकिन फिर भी आप उन्हें घर में चेंज नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं। लोग छोटी छोटी मोबाइल कंपनियां बनाते हैं ना, जो शुरू करते हैं, वो खुद घबराते हैं प्रोसेसर लगाने से। उनके पास मशीनें हैं, उनके पास एक्सपीरियंस्ड एम्प्लॉयज हैं, वो खुद बाहर से लगे लगाए फोनों को रिब्रांडिंग करते हैं। क्या उन वो अपने घर में नहीं चेंज कर सकते प्रोसेसर? तो भाई बहुत मुश्किल बात है। अब जो आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर आप बनाते हो उसमें आप प्रोसेसर इजीली चेंज कर सकते हो अगर सेम सॉकेट है तो, लेकिन मोबाइल फोन ये फैसिलिटी नहीं देता कि आपने ऐसे खोला, सॉकेट खोला, प्रोसेसर निकाला, दूसरी चिप ऐसे बैठा ली और बेटा नया प्रोसेसर लग गया, जिंदाबाद। <laughs> ऐसा नहीं होता। मोबाइल फोन के पार्ट्स बहुत छोटे होते हैं। And same goes with laptop. हालांकि लैपटॉप के जो टेक्नीशियन होते हैं जो वो कर देते हैं प्रोसेसर चेंज, क्योंकि वो इतना छोटा भी नहीं होता, लेकिन स्मार्टफोन में बहुत मुश्किल है, ऐसा नहीं हो सकता। अगर कोई कर सकता है तो वो वही इंसान कर सकता है जो मतलब लाइक जिसके पास पूरी फैसिलिटी है, जो इतने छोटे लेवल पर सोल्डरिंग कर सकता है।
जिसको प्रोसेसर्स की नॉलेज है कि ये कौन से सॉकेट का है, एकदम टेक्निकलिटी जानता है उस चीज़ की, वो कर सकता है। आम इंसान घर में बैठे वो सोल्डरिंग मशीन से नहीं कर सकता प्रोसेसर चेंज, और ज़्यादातर चांसेस है कि वो काम नहीं करेगा। आप समझ गए कि आप क्यों प्रोसेसर नहीं बदल सकते। ये कोई हलवा नहीं है किशमिश बादाम डाल के खा लिया, इसमें बहुत अलग चीज़ें काम करती हैं। आई होप आपको इसका आंसर मिल गया होगा। अगर आपके कोई भी अटपटे ऐसे सवाल हैं तो बिल्कुल झिझकिए मत, मैं आजकल बड़े मूड में रहता हूँ, हर तरह के सवाल लेता हूँ। मेरी अगली वीडियो जो आ रही हो तो कमाल के सवालों की आ रही है, दिल तुम्हारा खुश हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो कि आसान भाषा हिंदी लैंग्वेज में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अगर हैकिंग करना चाहते हो, साइबर सिक्योरिटी के बारे में और ज्यादा जानना चाहते हो हिंदी लैंग्वेज में, आसान कोर्सेज हैं, कोई भी ले सकता है। मुझे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मुझे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and Instagram पे भी फॉलो करो। Thank you so much, good bye.